दोस्तों, सावन का महीना चल रहा है। सावन के महीने में शंकर भगवान को जल चढ़ाने जाती है और जल चढ़ाने के बाद अपने प्रेमी के घर चली जाती है। पहुंच गई जगह पर।
हाँ पहुँच गए।
अच्छा लग रहा है?
हाँ अच्छा लग रहा है।
कैसे पागल कर दिए प्यार में, कैसे पटा लिए जी?
आँख मार के।
आंख मार के?
एक हाँ, एक के नज़र में।
आंख मारे पट गई। यानी आप जल ढारने आई और सीधा अपना ससुराल पहुंच गई।
हाँ, अपना ससुराल पहुँच गए।
बहुत याद आती थी इनकी?
हाँ बहुत ही याद आ रहे थे।
बहुत याद आता था।
हाँ।
बताइए, देखिए मेहंदी लगा के और पूरे हाथ में इसमें काहे नहीं लगाई, सिर्फ यहीं पर लगा मेहंदी?
लगा रहे थे तो आप चले था।
और हम ही हम लोग आके धर लिए आप लोगों को।
नहीं।
अच्छा, कब आप लोगों का मोहब्बत कब हुआ था?
छः महीने पहले।
आपको डर उर नहीं हुआ कि लड़की आ गई, पूरा गांव पहुंच गया, हंगामा होने लगा?
प्यार करना तो डरना है किसी के बताइए।
प्यार करना है तो डरना क्या है ना, प्यार किया तो डरना क्या।
तो
प्यार किए थे इनसे, तो आप क्यों नहीं इनको जाकर ले आए जो ये भाग कर आ गए?
हम्म। हम रात के समय में सुतल थे।
हाँ, सोए हुए थे।
हाँ जल उठाने गए थे तो फ़ोन का आया था फ़ोन आइए तो हम ठीक है गए थे ले आने के लिए।
ओ, यानी आप सोए हुए थे तो कॉल आया कि हम घर छोड़कर आ गए हैं, फिर आप गए रिसीव करने के लिए।
हम्म। हाँ। चल आए चल आए। हाँ।
अच्छा, आपको डर उर नहीं हुआ मम्मी पापा का?
नहीं।
आजकल तो लड़की को लटका दिया जाता है।
नहीं।
शर्मा क्यों रही है? अरे सब देवरे ना लगेगा यहाँ पर, मैं नाइन्टी फाइव पर देवरे ना होगा सब।
बोलो। सब सब नहीं
हाँ,
नहीं।
काहे शर्मा रही है?
बोलिए। हम्म?
अच्छा, कब प्यार हुआ था आपका? ये I love you बोले थे कि आप बोली थी इनको?
ये बोले थे।
यही पटा लिए थे आपको?
हाँ।
आप पट भी गई।
हाँ बट गए।
कहाँ मुलाकात हुई थी पहली?
दरवेशा दरवेशा।
कहाँ, क्या बोल रही है?
दरबेसा।
कितना दूर है यहाँ से?
दस किलोमीटर।
तो मुलाकात की बात कर रहे हैं, मेला में देखें इनको या कहाँ देखें आप?
घर पे। घर।
नज़र में नज़र मिली, इश्क हो गया घर पे ही।
हाँ हो हाँ हो गया।
इनके घर पर किसी काम से गए थे आप?
हाँ।
क्या काम से गए थे?
ऐसे घूमने गए थे तो हाँ।
घूमने गए थे? घूमने ही गए थे? आप ही पर लाइन देने लग गए घूमने के चक्कर में।
हाँ घूमे गए। हाँ।
बताइए, देखिए दुल्हन शर्मा रही है और दुल्हन अब शादीशुदा है, अब दिक्कत नहीं है। कहते हैं ना कि मियाँ बीबी राजी तो क्या करेगा काजी, वही हाल यहाँ हो गया है। दुल्हन को रहा नहीं गया, प्रेमिका को रहा नहीं गया। प्रेमी की याद इतनी सताती थी कि वो रात में उठती है और चल देती है। किस चीज़ से आई थी? बस से, ट्रेन से, पैदल?
नहीं जा जल उठाने आए थे ना ये जब रुके थे तो घर भी था तो चले।
अरे जल जल धरने यही आई थी।
नहीं घर जा रहे थे।
जल लेकर।
हाँ तो चल इधर
बोली कि आप ससुराले में रहेंगे, घर नहीं जाएँगे।
नहीं।
देखिए दोस्तों, सावन का महीना चल रहा है। सावन के महीने में आप सोच ही सकते हैं कितना पवित्र महीना होता है सावन का। सावन में ही आपके घर पर आ गई।
हाँ आ गई।
बताइए दोस्तों, सावन में इनके घर पर आ गई। घर पर आने के बाद आज शादीशुदा, शादी हो गया, आप खुश हैं?
हाँ खुश है।
अब आपको ससुराल वाला से कोई दिक्कत नहीं है।
नहीं दिक्कत नहीं है।
यहाँ आए थे ससुराल वाले, गोर लगाई दिए कि नहीं?
नहीं पैसा नहीं दिया।
कुछ नहीं।
नहीं।
बाप रे, ठगा गए आप।
कोनो बात नहीं है।
बताइए, ससुराल से आते हैं, इनके ससुर सास भी आई थी आपकी?
नहीं।
सिर्फ ससुर?
हाँ।
और कौन कौन आया था?
गाँव के आदमी से हाँ।
गांव के गांव के लोग आपके साथ थे।
हम्म हम्म।
देखिए दोस्तों, मोहब्बत अगर आप करते हैं तो देखिएगा तो कहानी पंकज सोनी की, छोटू आरती की, मोहब्बत करने वाले में लड़के की हत्या हो जाती है, बहुत जगह लड़कियों को मार दिया जाता है। लेकिन एक मोहब्बत सोनपुर में देखने को मिला जो परिवार के लोग भी मान गए, गांव के लोग भी मान गए। अब लड़की को एक्सेप्ट कर लिए। अभी लड़की सज सवर रही थी कि हम लोग टपक पड़े, इनको डिस्टर्ब कर दिए। मेहंदी लगा रही हैं आप ना, मेहंदी ला, इसमें भी लगाइएगा दोनों हाथ सब में।
हाँ लगाएँगे।
अच्छा, माला उला कहाँ है आपका? माला उला नहीं है?
दो मिनट में शादी हो गया बस।
दुइये मिनट में शादी तो होता है, मंदिर में हुआ ना, भगवान को साक्षी मानकर। तो इस शादी को आप किस नजरिए से देखते हैं, इस शादी के बारे में क्या सोचते हैं, जरूर कमेंट कीजिएगा।
हाँ हो।